वर्ष 2005 में अनीस बजमी द्वारा निर्देशित सूपर हेट फिल्म नो एंट्री का प्रदर्शन हुआ था जिसमें सल्मान खान ने लीड रोल निभाया था इस फिल्म के प्रदर्शन के बाद से ही सीकुल की चर्चा होती रही है नो एंट्री में एंट्री नाम भी तै हो गया खबरी आए कि अनीस बजमी ने सल्मान को कई स्क्रिप्ट दिखाई जिसमें से एक सल्मान तो पसंद आई उन्होंने कई सुझाब अनीस को दिये और अनीस ने उन पर काम भी किया बहराल इस मामली में ताजा खबर ये है कि सल्मान ने निर्माता बोनी कपूर और निर्देशन अनीस बजमी को सपष्ट कर दिया है कि वे नो एंट्री का सीकुल नहीं करना चाहते इस खबर से बोनी और अनीस निराश हो गए कारण तो सल्मान ने नहीं बताया लेकिन उनसे जुड़े सुद्रों का कहना है कि सल्मान स्क्रिप्ट से खुश नहीं है इन दिनों सल्मान किसी भी फिल्म के लिए तब ही हा करते है जब उन्हें स्क्रिप्ट पसंद आए सल्मान का मानना है कि उन्होंने अनीस को कई मौके दिये लेकिन अनीस ऐसी स्क्रिप्ट नहीं लिख पाए जो सल्मान को पसंद आए लिहाजा उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि अब इस प्रोजेक्ट पर और मेहनत करने की दरूरत नहीं है